आप सभी का स्वागत है। मार्च के महीने में जो गन्ने की बुआई की जा रही है, इसमें कैसे अच्छा उत्पादन लिया जाए छोटे छोटे अगर बातों को ध्यान रखें तो ज़्यादा उत्पादन लिया जा सकता है। हमारे किसान कुलबीर सिंह जी, जो कि तिसोत्रा गाँव के रहने वाले हैं, इन्होंने ये ट्रेंच बनाई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर। ट्रेंच बनाने के बाद फिर से उसमें ओपनिंग की है ताकि गन्ने के टुकड़े डालने के लिए कैविटी क्रिएट हो जाए और साथ ही में इन्होंने फर्टिलाइज़र का प्रयोग कर लिया है। गन्ने के एक आँख या दो आँख के टुकड़े की बुआई आप मार्च के महीने में आसानी से कर सकते हैं। ध्यान ये रखना है कि जो गन्ना आप बीज के लिए चयन करें, उसकी मोटाई अच्छी हो। अगर दो सौ अड़तीस गन्ने की प्रजाति है तो गन्ने का वज़न पर स्टिक वेट लगभग दो किलोग्राम हो तो बेहतर है। गन्ने का बीज का शोधन अवश्य करें। कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक दवाइयाँ बहुत सारी आती हैं, हेक्साटॉप है, वेबस्टीन है, इन दवाइयों से आप ट्रीट कर सकते हैं। जैसे अगर वेबस्टीन से आपको ट्रीट करना है तो 100 ग्राम वेबस्टीन 100 ग्राम लीटर 100 लीटर पानी में मिला करके और गन्ने के टुकड़े को करीब आधे घंटे तक भिगोएँ। ये देखिए सिंगल बड से कैसे गन्ने को काटते हैं, डबल बड का गन्ना काटें। गन्ना जब भी काटें बुआई के समय तो सीधा काटें, तिरछा न काटें। तिरछा अगर गन्ना काटते हैं तो उससे नमी का हरास होता है और जीवाणु कीटाणु गन्ने के कटे हुए इंड पर, कटे हुए छोर पर ज़्यादा लगते हैं, जिससे गन्ना हमारा ख़राब हो जाता है, जमा होने से पहले ही ख़राब हो जाता है। दूसरी जो अहम बात है, खाद आपको कितनी डालनी है। सबसे अच्छी खाद जो गन्ने में डालने के लिए है वो अगर फास्फोरस आपको देनी है तो सिंगल सुपर फास्फेट दें, क्योंकि इसमें कैल्शियम भी होता है जो गन्ने की मोटाई को बढ़ाता है और इसमें सल्फ़र भी होता है साथ में। सल्फ़र आपको फिर अलग से नहीं देनी पड़ती है। और फास्फोरस जो होती है वो स्लो रिलीज फास्फोरस होती है, बहुत दिनों तक धीरे धीरे पौधे को मिलती रहती है। तो एक एकड़ में चार बैग, पचास किलोग्राम का एक बैग होता है, चार बैग सिंगल सुपर फास्फेट डालें, एक बैग म्यूरेट ऑफ पोटाश डालें जिसमें सिक्सटी परसेंट पोटाश होती है, और एक बैग नाइट्रोजन यूरिया के रूप में दें। इसके साथ ही 10 से 12 किलोग्राम माइक्रोन्यूट्रिएंट का भी प्रयोग बुआई में करें। बुआई में करते समय ध्यान रखें कि गन्ने का टुकड़ा डालने से पहले आप इन खादों को लाइन में डाल दें।
क्योंकि फरवरी मार्च में सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है, जैसे ही आप बुआई करें, बुआई करने के बाद गन्ने के टुकड़े को तीन सेंटीमीटर या चार सेंटीमीटर मिट्टी से ढक दें। अगर मिट्टी आपकी क्ले सॉइल नहीं है, केढ़ी चिकनी मिट्टी नहीं है, तो तुरंत नाली में उसकी हल्की सिंचाई कर दें। सिंचाई करते समय ज़रूर ध्यान रखें, जो मैंने अभी कहा है कि हल्की सिंचाई करें, ज़्यादा सिंचाई ना करें, नहीं तो मिट्टी गिर जाएगी और गन्ने का जो जमाव है वो देर से होगा। जब भी आगे सिंचाई करें तो गन्ने को केवल नाली में ही सिंचाई करें। इसके लिए ज़रूरी है कि एकांतर नाली बनाएँ, जिससे गन्ने की चार गोल को बड़ी नाली से पानी दें एक साथ में, और जो गोल है, जो ट्रेंच है, इसकी लंबाई बहुत ज़्यादा ना हो, पचास मीटर से ज़्यादा ना हो, नहीं तो आखिरी छोर तक जब पानी पहुंचता है तो शुरू का जो छोर होता है उसमें पानी ज़्यादा लगता है, मिट्टी गिर जाती है, ढह जाती है। आगे भी हम आपको जानकारी देते रहेंगे अलग अलग विषयों पर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।